हेलो गाइस, लास्ट क्लास में हमने आपको CBSE class 12 applied maths में बोट एंड स्ट्रीम का बेसिक्स करवाया था। शानदार तरीके से हर एक चीज आपको समझा दी थी और आज अपने को एक्सरसाइज करनी है। तो आज हम एमएल भार्गव बुक में से एक्सरसाइज 2.2 करेंगे जो कि क्लास 12 Applied Maths के टॉपिक बोट एंड स्ट्रीम पर बेस है। सो क्या आप सब तैयार हैं? टोटल हमें 15 क्वेश्चन दिए गए हैं पूरी कंप्लीट एक्सरसाइज में और शानदार जानदार मस्त लेवल वाले क्वेश्चन हैं। अगर इन क्वेश्चंस को कर डाला तो लाइफ जिंगा लाला, यानी कि इन्हीं क्वेश्चंस में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन 100% आने हैं। सो क्या आप सब तैयार हैं? आज हम आपको CBSE class 12 Applied Maths में बोट एंड स्ट्रीम की exercise 2.2 from ML Bhargav book complete करवाएंगे, राइट? तो पहला क्वेश्चन आपके सामने प्रेजेंट करते हैं मेरे भाई। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है a boat row with a speed of 10 kilometre per hour in still water. Still water की स्पीड बोट के खुद की स्पीड है, यानी कि एक्स का वैल्यू है। तो आप लिखेंगे क्वेश्चन नंबर 1 में, ठीक है ना, इन क्वेश्चन नंबर 1 आपको x का वैल्यू दिया हुआ है 10 किलोमीटर पर आवर, x की वैल्यू 10 है। भाई x का वैल्यू क्या है? x का वैल्यू 10 है। If the speed of stream, पानी का स्पीड, स्ट्रीम का स्पीड, पानी का स्पीड, y का वैल्यू, y का वैल्यू क्वेश्चन कहता है 3 है, y का वैल्यू, y का वैल्यू क्वेश्चन कहता है 3 है, राइट, y का वैल्यू 3 है। क्वेश्चन आपसे डिमांड कर रहा है टाइम बताइए मेरे दोस्तों, टाइम का वैल्यू बताना है। 26 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम जाने में कितना समय लगेगा? 26 किलोमीटर का डाउनस्ट्रीम ट्रेवल करना है, राइट। तो डाउनस्ट्रीम का डिस्टेंस आपको दिया हुआ है, डाउनस्ट्रीम का डिस्टेंस आपको दिया हुआ है 26 किलोमीटर का ट्रेवल करना है। तो मेरे दोस्तों 26 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम का डिस्टेंस डाउनस्ट्रीम की स्पीड से ही तो ट्रेवल होगा, यस और नो? तो बस अप्लाई कर दो फॉर्मूला फटाफट तेजी में। यहाँ पे आपको मालूम है स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन में टाइम, तो टाइम का फॉर्मूला होगा डिस्टेंस अपॉन में speed. So time equal to में डिस्टेंस कौन सा, डाउनस्ट्रीम का, डाउनस्ट्रीम का डिस्टेंस 26 किलोमीटर है। 26 किलोमीटर को डिवाइड करेंगे डाउनस्ट्रीम की स्पीड से। मेरे दोस्तों डाउनस्ट्रीम की स्पीड से, डाउनस्ट्रीम की स्पीड इंक्रीज वाली स्पीड, याद है आपको एग्जांपल, अरे धक्का लग के तेज वाली स्पीड, इंक्रीज वाली स्पीड, इंक्रीज वाली स्पीड यानी कि दोनों का एडिशन, 10 और 3 का एडिशन, 10 प्लस में 3 करना है, यानी कि 26 को 13 से डिवाइड करेंगे, you will get 2 hour answer. कितना आंसर आ गया? 2 आवर आंसर आ गया। कहीं कोई दिक्कत है क्या आपको? पहला question basic level question, 2 hours answer, solution आपके सामने। आगे बढ़ जाएं। सेकंड क्वेश्चन में भाई जान ही नहीं है यार, सेकंड क्वेश्चन में जान ही नहीं है। Boat can row upstream 10 kilometre, downstream 18 kilometre. Upstream की स्पीड दी हुई है, डाउनस्ट्रीम की स्पीड दी हुई है। अपस्ट्रीम का मतलब माइनस वाली स्पीड, डाउनस्ट्रीम का मतलब प्लस वाली स्पीड, इंक्रीज वाली स्पीड, डिक्रीज वाली स्पीड। तो अपस्ट्रीम की स्पीड है 10 किलोमीटर, यानी कि क्वेश्चन नंबर 2 में आप लिखेंगे अपस्ट्रीम, अपस्ट्रीम माइनस वाली स्पीड, यानी कि x minus Y का टोटल वैल्यू 10 है। डाउन स्ट्रीम इंक्रीज वाली स्पीड x plus Y का वैल्यू 18 है। याद है हमने आपको कैलकुलेशन सिखाई थी x plus y x minus y की, यस और नो। तो क्वेश्चन आपसे कह रहा है स्टिल वाटर का स्पीड, स्ट्रीम का स्पीड बताइए, स्ट्रीम यानी कि करंट का स्पीड बताइए, पानी का स्पीड, बोट का स्पीड बताइए, एक्स और वाई का वैल्यू बताइए। खेल खत्म हो गया है। आप नोट करेंगे एक्स का आंसर होता है एडिशन का डिवाइड बाय 2, यानी कि 18 प्लस में 10 बाई 2, यानी कि आप कहेंगे सर ये बन जाएगा 28 बाई 2, 28 बाई 2 यानी कि 14। फिर आप लिखेंगे y का वैल्यू सब्ट्रैक्शन का हाफ यानी कि 18 माइनस में 10 बाई 2 यानी कि y का वैल्यू बनेगा 8 डिवाइड बाई 2 और 8 डिवाइड बाई 2 का मतलब है ओनली 4। खेल खत्म हो गया, x का वैल्यू 14 है, y का वैल्यू 4 है। मेरे दोस्तों, मेरे दोस्तों, मेरे दोस्तों, बेसिक कंसेप्ट का वीडियो जाके देख लो, तभी आप ये एक्सरसाइज फटाफट तेजी में, फटाफट तेजी में उड़ा पाओगे, तभी कहानी आपको समझ आएगी। तो मेक श्योर मेरे भाई आपने बेसिक कंसेप्ट का वीडियो देखा हुआ है। बेसिक कंसेप्ट के वीडियो को देखे बिना ये एक्सरसाइज करोगे तो दिक्कत रहेगी, दिक्कत रहेगी। कमेंट सेक्शन मुझे गालियां दोगे, ऐसा मत करो। अपने आप को इंप्रूव करो, अपने आप को इंप्रूव करो, बेसिक कंसेप्ट का वीडियो देखो, फिर जाकर के ये वाली एक्सरसाइज देखना। आगे बढ़ जाएं, क्वेश्चन नंबर 3 करते हैं। देखो भाई क्वेश्चन कहता है speed of boat in still water 11 kilometre per hour. सोचना मना है, एक्स का वैल्यू दिया हुआ है, सोचना मना है, वैल्यू ऑफ एक्स की दिया हुआ है 11 किलोमीटर पर आवर है। Speed of boat in still water यानी कि क्वेश्चन नंबर 3 में आपको एक्स का वैल्यू दिया हुआ है 11 है, ठीक है भाई, एक्स का वैल्यू 11 है। It can go 12 kilometer upstream and return downstream to original point in 2 hour 45 minute. यार क्या क्वेश्चन है भाई, क्या क्वेश्चन है। अपस्ट्रीम में गए हैं, डाउनस्ट्रीम में आए हैं, अपस्ट्रीम में गए हैं, डाउनस्ट्रीम में आए हैं, अपस्ट्रीम में गए हैं, डाउनस्ट्रीम में आए हैं। टोटल टाइम दिया हुआ है 2 आवर्स 45 मिनट। तो you will write here total time, ठीक है ना। टोटल टाइम आपको दिया हुआ है 2 आवर प्लस में 40, 2 आवर प्लस में 45 मिनट लगा है। ये कैसा टाइम है यार, kilometre per hour, kilometre per hour, kilometre per hour, kilometre per hour में ये मिनट कहां से आ गया? हटाओ इस मिनट को फटाफट, तेजी में हटाओ इस मिनट को। हटाने के लिए मिनट को 60 से डिवाइड कर दो, 15 थ्री सा हो जाएगा, 15 फोर हो जाएगा, 4 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, 4 टू सा 8 प्लस 3 11 डिवाइड बाय 4। क्या आपको कैलकुलेशन समझ आ गई है मेरे दोस्तों? ध्यान से मेरी बात सुनिए। 2 आवर्स 45 मिनट्स इनकम्प्लीट टाइम है, मिनट्स को आवर में चेंज करना पड़ेगा तो डिवाइड बाय 60 करना पड़ेगा। अगर डिवाइड बाय 60 करना पड़ेगा तो टोटल 11 बाय 4 बनेगा। टाइम 11 बाय 4 है, टाइम का वैल्यू 11 बाय 4 है, यानी कि अप स्ट्रीम के टाइम में अगर डाउन स्ट्रीम का टाइम ऐड करेंगे 11 बाय 4 है। अप स्ट्रीम का टाइम क्या, जैसे मैंने यहाँ पे टाइम बनाया था, अप स्ट्रीम का टाइम, अप स्ट्रीम का डिस्टेंस, अप स्ट्रीम की स्पीड, अप स्ट्रीम का डिस्टेंस, अप स्ट्रीम की स्पीड, अप स्ट्रीम का डिस्टेंस, अप स्ट्रीम की स्पीड। क्वेश्चन कहता है 12 किलोमीटर हमने ट्रेवल करा, बारह किलोमीटर ट्रेवल करा तो अप स्ट्रीम का डिस्टेंस बारह किलोमीटर है। अप स्ट्रीम की स्पीड माइनस वाली स्पीड, कम वाली स्पीड, माइनस वाली स्पीड, इलेवन में वाई माइनस कर देंगे, इलेवन में वाई माइनस कर देंगे, एडिंग करेंगे। डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस जितना गए उतना आए, जितना गए उतना आए, स्कूल से घर, घर से स्कूल, स्कूल से घर, घर से स्कूल, दस किलोमीटर घर, स्कूल से घर गए, सॉरी घर से स्कूल गए, दस किलोमीटर स्कूल से घर वापस आ गए, दस गए दस आए, दस गए दस आए, बारह किलोमीटर गए बारह किलोमीटर वापस आए, बारह गए बारह आए, बारह गए बारह आए, तो बारह किलोमीटर का डिस्टेंस है डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस, बारह किलोमीटर को डिवाइड कर देंगे डाउन स्ट्रीम स्पीड से, डाउन स्ट्रीम स्पीड से। डाउन स्ट्रीम का टाइम कैसे आएगा? डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस बाय डाउन स्ट्रीम का स्पीड। तो डाउन स्ट्रीम का स्पीड होता है एडिशन वाला स्पीड, इलेवन में एडिंग करेंगे वाई, कुल मिला करके इलेवन बाय फोर है। यहां से आपको सोल्व करना है वाई का वैल्यू क्या है, यहां से आपको सोल्व करना है वाई का वैल्यू क्या है, तो ट्वेल्व और ट्वेल्व को कॉमन कर लो। अगर आप ट्वेल्व ट्वेल्व कॉमन कर लोगे आपके पास वन अपॉन में इलेवन माइनस वाई के एडिशन में वन अपॉन में इलेवन प्लस वाई का टोटल वैल्यू इलेवन बाय फोर होगा। ट्वेल्व को सेम रहने दो, वन को यहाँ मल्टीप्लाई कर दो, इलेवन प्लस में वाई के एडिशन में इलेवन माइनस वाई हो जाएगा। डिनोमिनेटर में दोनों का multiply multiply multiply, A minus B A plus B A minus B A plus B A minus B A plus B, यहाँ पे तक तो माइंड में आ जाना चाहिए, A minus B A plus B A minus B A plus B, A square minus B square क्या होता है? A square minus B square होता है, यानी कि एक सौ इक्कीस, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस माइनस में वाई का स्क्वायर क्लोज करेंगे, इक्वल टू में इलेवन बाय फोर आएगा। ठीक है भाई, इक्वल टू में इलेवन बाय फोर आएगा। वाई और वाई को कैंसिल करा, इलेवन और इलेवन को मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल ट्वेंटी टू हो जाएगा, यानी कि ट्वेल्व के साथ में ट्वेंटी टू के डिनोमिनेटर में एक सौ इक्कीस के माइनस में वाई स्क्वायर है, टोटल वैल्यू इलेवन डिवाइड बाय फोर है। ग्यारह इसे काट देगा दो पे, ट्वेल्व को टू से मल्टीप्लाई कर देंगे ट्वेंटी फोर होगा, फोर मल्टीप्लाई होगा यहाँ पे, फोर मल्टीप्लाई करा इक्वल टू में एक सौ इक्कीस माइनस में वाई का स्क्वायर, इसको मल्टीप्लाई करेंगे नाइन्टी सिक्स इक्वल टू में वन ट्वेंटी वन माइनस में वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर को यहाँ पे लेके आएंगे, वाई स्क्वायर बराबर नाइन्टी सिक्स में माइनस होगा वन ट्वेंटी वन माइनस में नाइन्टी सिक्स, यानी कि वाई स्क्वायर का जो आंसर है, वाई स्क्वायर का आंसर जो है वो कुल मिलाकर के आपके पास पच्चीस है, वाई स्क्वायर पच्चीस है, वाई बराबर पांच है, खेल खत्म हो गया। स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्वेश्चन की डिमांड था, स्पीड ऑफ स्ट्रीम कितना है? स्पीड ऑफ स्ट्रीम आपके सामने है फाइव किलोमीटर पर आवर है। बेसिक लेवल क्वेश्चन, कंसेप्ट अगर आपको आता है, कोई भी लेवल का क्वेश्चन बिल्कुल चिद्दी लगेगा आपको, बिल्कुल पिद्दी चिद्दी पिद्दी चिद्दी छुट्टा छुट्टा क्वेश्चन लगेगा। देखते ही देखते देखते ही देखते क्वेश्चन उड़ जाएंगे। तीन क्वेश्चन उड़ा लिए हमने, बोर्ड हमारा भर चुका है। एक बार आप इसको नोट करो फटाफट तेजी में।
देखो भाई question number four very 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 important question है। कहते हैं speed of boat in still water 12 kilometre per hour, x का वैल्यू दिया हुआ है। Speed of boat in still water, x का वैल्यू है, बी बोट का खुद का स्पीड है, एक्स का वैल्यू है 12 kilometre per hour. It take twice, दो गुना समय लग गया मेरे भाई, इट टेक ट्वाइस, दो गुना समय लग गया अप स्ट्रीम जाने में as comparison to down stream वापस आने में। अप स्ट्रीम गए हैं, डाउन स्ट्रीम आए हैं, अप स्ट्रीम गए हैं, डाउन स्ट्रीम आए हैं, अप स्ट्रीम गए थे दो घंटे अधिक लग गए, दो गुना समय लग गया। तो बताइए स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या है? देखते ही खत्म होने वाला क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फोर में आप लिखेंगे एक्स का वैल्यू क्वेश्चन कहता है ट्वेल्व है, एक्स का वैल्यू क्वेश्चन कहता है ट्वेल्व है, वाई का वैल्यू आपको डिटरमाइन करना है। क्वेश्चन की कंडीशन है अप स्ट्रीम का टाइम जो है दो गुना है, अप स्ट्रीम का टाइम दो गुना है किसके? डाउन स्ट्रीम टाइम के। अप स्ट्रीम का टाइम होगा डिस्टेंस डी के डिनोमिनेटर में, डिस्टेंस डी के डिनोमिनेटर में अप स्ट्रीम की स्पीड एक्स माइनस में वाई ये बराबर है टू मल्टीप्लाई डाउन स्ट्रीम का, डाउन स्ट्रीम का टाइम यानी कि डिस्टेंस डी के डिनोमिनेटर में बढ़ने वाली स्पीड, इंक्रीज वाली स्पीड यानी कि x प्लस में y, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तेजी में एकदम, x प्लस वाई का टोटल वैल्यू टू इंटू में x माइनस वाई के बराबर है, यानी x प्लस वाई का value two into x minus two y के बराबर है, यानी माइनस एक्स की वैल्यू माइनस में थ्री इंटू वाई के बराबर है, माइनस माइनस कैंसिल, एक्स की वैल्यू बारह है तो बारह का वैल्यू थ्री इंटू वाई है, यानी वाई का वैल्यू चार है। खेल खत्म हो गया मेरे भाई, देखते ही देखते देखते ही देखते बिना नॉन स्टॉप क्वेश्चन खत्म हो चुका है। बेसिक लेवल क्वेश्चन है मेरे भैया, बेसिक लेवल क्वेश्चन है, बेसिक लेवल क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन उड़ाएँगे फटाफट तेजी में। पांचवा क्वेश्चन कहता है एक बंदे को डाउन स्ट्रीम तीस किलोमीटर और अप स्ट्रीम बीस किलोमीटर ट्रेवल करने में, ठीक है ना, पांच पांच घंटे का समय लगता है। Man row down stream, down stream गया है तीस किलोमीटर, अप स्ट्रीम गया है बीस kilometre. If he take five hours each, five hours to cover each distance, हर एक डिस्टेंस को कवर करने में पांच घंटे का समय लगा है मेरे भाई, पांच घंटे का समय लगा। यानी कि क्वेश्चन नंबर फाइव में, क्वेश्चन नंबर फाइव में हम लिखेंगे इंक्रीज वाली स्पीड, डाउन स्ट्रीम वाली speed, x plus y, x plus y, speed equal to में डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड होती है डिस्टेंस अपॉन में टाइम, डिस्टेंस अपॉन में टाइम, डिस्टेंस अपॉन में टाइम। डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस है थर्टी किलोमीटर, डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस है थर्टी किलोमीटर, थर्टी किलोमीटर के डिस्टेंस को डिवाइड कर देंगे पांच घंटे के टाइम से, यानी कि x प्लस में y का टोटल वैल्यू सिक्स है, इक्वेशन नंबर वन है। साथ में आप नोट करेंगे गिरने वाली स्पीड, डिक्रीज वाली स्पीड, अप स्ट्रीम की स्पीड, x माइनस वाई का वैल्यू कितना डिस्टेंस ट्रेवल करा है, only twenty kilometre, only only twenty kilometre up stream travel करा है। तो अप स्ट्रीम के डिस्टेंस को ट्वेंटी किलोमीटर के डिस्टेंस को डिवाइड कर देंगे टाइम से, टाइम सेम है, टाइम पांच घंटे ही है, पांच से डिवाइड करेंगे x माइनस वाई का टोटल वैल्यू फोर आएगा, इक्वेशन नंबर टू है। फटाफट तेजी में क्वेश्चन को आगे पढ़ेंगे। क्वेश्चन कहता है then find the speed at which he row in still water and the speed of current.
करंट का स्पीड बताइए, स्टिल वाटर का स्पीड बताइए, एक्स और वाई का वैल्यू बताना है। बेसिक कंसेप्ट का क्वेश्चन आ गया, फटाफट तेजी में आप नोट करोगे। एक्स का आंसर प्लस का हाफ होएगा, सिक्स के एडिशन में फोर करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे, एक्स का वैल्यू फाइव आ जाएगा। साथ में वाई का वैल्यू माइनस कर देंगे मेरे भाई, सिक्स और फोर को माइनस कर देंगे, सिक्स और फोर को माइनस करके टू से डिवाइड करेंगे, वाई का वैल्यू वन आएगा। खेल खत्म हो चुका है, आगे बढ़ेंगे फटाफट तेजी में स्पीड में आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है boat running down stream cover distance सोलह किलोमीटर टू our. सोलह किलोमीटर का डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस दो घंटे में पूरा किया गया है। ओके, वेरी वेरी गुड। इसका मतलब क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर x प्लस में y का टोटल वैल्यू सोलह किलोमीटर के डिनोमिनेटर में दो घंटे है। भाई स्पीड बराबर डिस्टेंस में टाइम, स्पीड इक्वल टू में डिस्टेंस अपॉन में टाइम। डिस्टेंस है सोलह किलोमीटर, टाइम है दो घंटे का, तो डाउन स्ट्रीम का स्पीड इंक्रीज वाला स्पीड x प्लस वाई का वैल्यू सोलह बटे दो, सोलह बटे दो का मतलब है कितना, सोलह बटे दो का मतलब है आठ, यानी कि x प्लस में y का टोटल वैल्यू आठ आ गया। इक्वेशन नंबर वन है। आगे क्वेश्चन कहता है यही सेम डिस्टेंस सोलह किलोमीटर का डिस्टेंस अप स्ट्रीम में ट्रेवल करोगे, माइनस वाली स्पीड से ट्रेवल करोगे। अगर सोलह किलोमीटर माइनस वाली स्पीड से ट्रेवल करेंगे चार घंटे का समय लगेगा। कितने घंटे का समय लगेगा? चार घंटे का समय लगेगा। सोलह को चार से डिवाइड कर देंगे, x माइनस वाई का टोटल वैल्यू चार है, इक्वेशन नंबर टू है। क्वेश्चन की क्या डिमांड है मेरे दोस्तों? क्वेश्चन कहता है just find the value of x, what is the speed of boat in still water. X का वैल्यू बताना है, तो x का आंसर क्या होता है? एडिशन का हाफ होता है, एडिशन का हाफ होता है, यानी कि एट प्लस में फोर बाय टू होता है, यानी कि टोटल टेन होता है। नहीं, टेन नहीं होता है, सिक्स होता है, ठीक है ना। कितना होता है? सिक्स होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आ गया सिक्स किलोमीटर पर आवर। मेरे दोस्तों अगर आपको कहानी समझ आ रही है, आपको कहानी समझ आ रही है और आप मेरे गाइडेंस में पेड बैच में पढ़ना चाहते हैं, शानदार पढ़ाएंगे, जानदार पढ़ाएंगे, हंड्रेड परसेंटाइल आपका रिजल्ट लेकर आएंगे। तो अगर आप कैपेबल हैं तो हमारे पेड बैच में एनरोल कर सकते हैं। अगर कैपेबल नहीं है मेरे दोस्तों, अगर आप कैपेबल नहीं हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, यूट्यूब पे पढ़िए, क्वेश्चन नंबर सेवन करिए। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है मोटर बोट जिसका स्पीड पंद्रह किलोमीटर पर आवर है, थर्टी किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में जाता है, वापस आता है, तीस किलोमीटर जाता है, तीस किलोमीटर पर आता है, थर्टी किलोमीटर गया, थर्टी किलोमीटर पर आया, कितना समय लगा दिया? चार घंटे तीस मिनट लगा दिए। कितना समय लगा दिया? चार घंटे तीस मिनट लगा दिए। क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको एक्स का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है ना, आपको एक्स का वैल्यू दिया हुआ फिफ्टीन है, एक्स का वैल्यू फिफ्टीन है, वाई का वैल्यू पता करना है, वाई के आगे क्वेश्चन मार्क, टोटल टाइम दिया हुआ है मेरे भाई, टोटल टाइम दिया हुआ है, टोटल टाइम चार घंटे लग गए हैं, चार घंटे थर्टी मिनट लग गए हैं। कहानी आप समझ गए हैं भाई, कहानी आप समझ गए हैं। टोटल टाइम के अंदर मिनट का कोई वैल्यू नहीं है, मिनट को आवर में चेंज करना पड़ेगा। मिनट को आवर में चेंज करने के लिए डिवाइड बाय सिक्सटी करना पड़ेगा। अगर आप इसको डिवाइड बाय सिक्सटी कर दोगे तो थर्टी वन जा थर्टी, थर्टी टू जा सिक्सटी, फोर टू जा एट प्लस वन में नाइन बाई टू आ गया। टोटल टाइम का मतलब है नाइन बाई टू। अगर टोटल टाइम नाइन बाई टू है तो अभी तो मैंने क्वेश्चन करवाया जिसके अंदर y का वैल्यू पांच आया था, अभी हमने क्वेश्चन करा है जिसके अंदर y का वैल्यू फाइव था, तो सेम ही तो क्वेश्चन है, ये वाला सेम ही तो क्वेश्चन है। डिस्टेंस कितना है, तीस किलोमीटर है। तो भाई टोटल टाइम का मतलब क्या है? टोटल टाइम का मतलब है टाइम ऑफ डाउन स्ट्रीम के में एडिंग करो टाइम ऑफ अप स्ट्रीम, दोनों का टोटल टाइम नाइन बाई टू है। तो डाउन स्ट्रीम का भाई, डाउन स्ट्रीम का टाइम जो है, डाउन स्ट्रीम का टाइम डाउन स्ट्रीम के डिस्टेंस को डाउन स्ट्रीम की स्पीड से डिवाइड करेंगे तभी तो आएगा ना। क्या आपको मेरी बात समझ आ रही है? Time of down stream, down stream बढ़ने वाली स्पीड का टाइम कैसे आएगा? बढ़ने वाले डिस्टेंस को बढ़ने वाली स्पीड से डिवाइड करेंगे तभी तो टाइम आएगा मेरे भाई। तो डिस्टेंस कितना है? डिस्टेंस है थर्टी किलोमीटर। थर्टी किलोमीटर को डिवाइड कर देंगे इंक्रीज वाली स्पीड से इनके एडिशन से, यानी कि x plus में y से एडिंग करेंगे, डिस्टेंस सेम है थर्टी किलोमीटर। मेरे भाई तीस गए तीस आए, तीस गए तीस आए, तीस गए तीस आए, थर्टी गए थर्टी आ गए, थर्टी किलोमीटर डाउन स्ट्रीम गए, थर्टी किलोमीटर अपस्ट्रीम आ गए। तो thirty kilometre upstream, upstream distance है, डिवाइड में दोनों का सब्ट्रैक्शन, अपस्ट्रीम की स्पीड होती है सब्ट्रैक्शन x minus में y, टोटल वैल्यू कहते हैं नाइन बाई टू है, ठीक है भाई, टोटल वैल्यू कहते हैं नाइन बाई टू है। थर्टी को कॉमन कर लो फटाफट तेजी में भाई, सोचना नहीं है, थर्टी को कॉमन कर लो। थर्टी कॉमन करने के साथ में वन के डिनोमिनेटर में x plus में y आएगा, एडिशन वन के डिनोमिनेटर में x minus Y आएगा, क्लोज कर देंगे नाइन बाई टू आएगा। थर्टी और नाइन को कैंसिल कर देते हैं, थ्री टेन ज़ा थर्टी और थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, थ्री टेन ज़ा थर्टी, थ्री थ्री ज़ा नाइन, टू को यहाँ मल्टीप्लाई कर देते हैं, सो टू टेन ज़ा ट्वेंटी, ठीक है, टू टेन ज़ा ट्वेंटी के साथ में एलसीएम करेंगे, x के एडिशन में y के एडिशन में x minus Y कर देंगे, y और y को कट कर देंगे, यहाँ पर a plus b a minus b है, यानी कि x power two minus y power two है, ब्रैकेट क्लोज करके इक्वल टू में ओनली थ्री रिमेनिंग, क्योंकि इस वाले टू को तो मल्टीप्लाई कर दिया मेरे भाई, टू को मल्टीप्लाई कर दिया, बार बार लिखोगे वहां पे, जब मल्टीप्लाई हो गया तो वहां थोड़ी लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे इसको अब, ठीक है। इन दोनों को हम सोल्व करेंगे तो टू एक्स आएगा, तो ट्वेंटी के साथ में, ट्वेंटी के साथ में टू इंटू एक्स आ गया, ठीक है, टू इंटू एक्स आ गया, डिनोमिनेटर में एक्स की पावर वैल्यू फिफ्टीन है, तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस के माइनस करेंगे वाई स्क्वायर और बराबर यहाँ पे तीन है, ठीक है, यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे, पंद्रह लिखेंगे तो बनेगा ये आपके पास twenty multiply by two multiply by fifteen के डिनोमिनेटर में सिंपल है टू टू फाइव माइनस में वाई पावर टू और इक्वल टू में थ्री है। कितना सिंपल कैलकुलेशन है, जो तीन है पंद्रह को काटा पीटी कर देगा, ये जो तीन है पंद्रह को काट के पांच बनाएगा, पांच इंटू दो दस यानी कि दो सौ, तो दो सौ की वैल्यू जो है वो दो सौ पच्चीस माइनस में वाई स्क्वायर है, यानी कि वाई स्क्वायर का वैल्यू दो सौ पच्चीस माइनस में दो सौ है, यानी कि वाई स्क्वायर का वैल्यू पच्चीस है, तो इसका मतलब वाई का वैल्यू पांच है। ओ हो हो हो, बिल्कुल सेम आंसर आ गया। सेम क्वेश्चन करा था, सेम नहीं सिमिलर क्वेश्चन करा था, तो उसका भी आंसर पांच था, इस क्वेश्चन का भी आंसर पांच है। देखते ही उड़ने वाला क्वेश्चन है, very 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 important question है। हमारा बोर्ड दोबारा से भर गया है, फटाफट तेजी में आप इसको नोट करो, फिर हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर एट करेंगे। भाई क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने आ चुका है। क्वेश्चन नंबर एट कहता है speed of boat in still water. खत्म हो गया क्वेश्चन, एक्स का वैल्यू दिया हुआ है। <laughs> आप कहेंगे सर क्वेश्चन खत्म हो गया, स्टार्ट भी नहीं हुआ। मेरे भाई खत्म होने का मतलब होता है क्वेश्चन समझ आ चुका है, एक्स का वैल्यू दिया हुआ है, बोट ने 30 किलोमीटर अपस्ट्रीम में ट्रैवल करा है, 44 किलोमीटर डाउनस्ट्रीम में ट्रैवल करा है, टोटल समय 10 घंटे लगाया है, 10 आवर्स का समय लगाया है। स्पीड ऑफ स्ट्रीम बतानी है, वाई की वैल्यू बतानी है, एक्स की वैल्यू दे रखी है, वाई की वैल्यू बतानी है। So you will write in question number eight. Question number eight में आपको टोटल टाइम दिया हुआ है ना, टोटल टाइम आपको दिया हुआ है कितना है, टेन आवर है, टोटल टाइम टेन आवर है। टोटल टाइम का मतलब है टाइम ऑफ अप स्ट्रीम और टाइम ऑफ डाउन स्ट्रीम, दोनों का टोटल टाइम जो है कुल मिलाकर के आपको टेन आवर्स दिया हुआ है, ठीक है ना, टेन दिया हुआ है। अप स्ट्रीम का टाइम क्या होगा, अप स्ट्रीम का डिस्टेंस अपॉन में अप स्ट्रीम की स्पीड, डाउन स्ट्रीम का टाइम होगा डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस अपॉन में डाउन स्ट्रीम की स्पीड, इक्वल टू में टोटल टेन है। क्वेश्चन ने आपको डिस्टेंस अलग अलग दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर सेवन में डिस्टेंस सेम था, सेम था ना भाई, सेम सेम था, थर्टी कॉमन करा था, इसमें सेम है, मतलब सॉरी इसमें अलग है। अप स्ट्रीम में तीस किलोमीटर ट्रेवल करे हैं, अप स्ट्रीम में तीस किलोमीटर ट्रेवल करे हैं, ये वाला वैल्यू थर्टी है। थर्टी किलोमीटर का डिस्टेंस आपने कम स्पीड से ट्रेवल करा, कम यानी कि एक्स माइनस वाई से ट्रेवल करा। एडिंग करेंगे डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस, कितना डाउन स्ट्रीम गए हो, कितना डाउन स्ट्रीम गए हो, ओनली 44 किलोमीटर गए हैं। कितना गए हैं, 44 किलोमीटर गए हैं। तो इसका मतलब 44 किलोमीटर को हम डिवाइड कर देंगे x के एडिशन में y से, और टोटल वैल्यू आपको 10 दी हुई है। तो इस इक्वेशन का यूज करके आपको पता लगाना है y का वैल्यू क्या है अगर x का वैल्यू 8 है। तो आइए वैल्यू पुट कर देते हैं, x का वैल्यू 8 है तो 8 पुट कर देते हैं, यहाँ पे 8 हो जाएगा, ठीक है ना, ये वाला 8 हो जाएगा, यहाँ पे ये वाला भी टोटल 8 हो जाएगा, ठीक है ना भाई। फिर आप यहाँ पे यार कॉमन तो कुछ आ नहीं रहा है ना, कॉमन कुछ ढंग का वैल्यू तो आ नहीं रहा है, सो क्या किया जाए, तो यार जो आ रहा है उसी को कॉमन ले लिया जाए, 2 को ही कॉमन कर लेते हैं, ठीक है।
टू को हमने कॉमन कर लिया, टू कॉमन करने के बाद में यहाँ पे फिफ्टीन आ गया। फिफ्टीन के डिनोमिनेटर में एट माइनस वाई है, एडिशन में ट्वेंटी टू के डिनोमिनेटर में एट प्लस में वाई है, क्लोज करा इक्वल टू में टेन आ गया, टू वन ज़ा टू होता है, टू फाइव ज़ा टेन हो गया, ठीक है। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, फिफ्टीन को एट से मल्टीप्लाई करेंगे वन टू जीरो आएगा, फिफ्टीन को वाई से मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन वाई आएगा, ट्वेंटी टू को यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे, ट्वेंटी टू को एट से करेंगे तो वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स आएगा, ट्वेंटी टू को वाई से करेंगे तो ट्वेंटी टू वाई आएगा। डिनोमिनेटर वैल्यू में दोनों का मल्टीप्लीकेशन आएगा, multiply a minus b a plus b a minus b a plus b a minus b a plus b, यानी a square minus b square, eight का स्क्वायर हो गया सिक्सटी फोर, बी का स्क्वायर वाई का square y square equal to में टोटल फाइव है। मेरे दोस्तों क्या आपको बात समझ आ रही है? क्या आपको हमारी बातें समझ आ रही हैं? बोलो मेरे भाई। इनका मल्टीप्लाई 64 माइनस वाई स्क्वायर, पंद्रह का मल्टीप्लाई कर दिया ये बन गया, बाईस का मल्टीप्लाई करा ये बन गया। फटाफट इसको और इसको ऐड करेंगे, ठीक है, दोनों वैल्यू को ऐड करेंगे तो अपने पास आंसर बनेगा, हमारे पास आंसर बन जाएगा two hundred seventy, sorry two hundred seventy नहीं, एक और एक दो नौ, टू हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, ठीक है, टू हंड्रेड नाइन्टी सिक्स। और इन दोनों को कंबाइन कर लेंगे, बाईस में पंद्रह घटा देंगे, बाईस में पंद्रह घटा देंगे, माइनस में सेवन वाई हो जाएगा, डिनोमिनेटर वैल्यू में ये सेम रहेगा, यानी कि 64 माइनस में वाई स्क्वायर की टोटल वैल्यू 5 रहेगी। इसको वहां मल्टीप्लाई करेंगे, 296 माइनस में सेवन वाई का टोटल वैल्यू, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है ना। 64 को 5 से करेंगे तो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी और टू थर्टी टू, तीन सौ बीस आ रहा है। 320 में माइनस कर देंगे five into y square, five y square को यहाँ पे लेकर आएंगे तो प्लस का फाइव वाई स्क्वायर माइनस में सेवन वाई प्लस में टू हंड्रेड नाइन्टी सिक्स माइनस में थ्री टू जीरो की टोटल वैल्यू जीरो है। इन्हें सोल्व करेंगे, 320 में से दो नाइन सिक्स माइनस करने हैं तो 10 में 6 माइनस करेंगे 4 आएगा, 11 में माइनस करेंगे 2 आएगा, ठीक है ना, 24 बनेगा। तो फाइव इंटू वाई स्क्वायर में माइनस करेंगे सेवन वाई और माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर की टोटल वैल्यू जीरो, फाइव और ट्वेंटी फोर को सोल्व करने पे वन टू जीरो आएगा। मेरे भाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सोल्व करना पड़ेगा। फाइव और चौबीस को मल्टीप्लाई करने पे एक सौ बीस आएगा, कितना आएगा, एक सौ बीस आएगा। एक सौ बीस के फैक्टर बनाएंगे, पंद्रह और आठ हो जाएंगे, पंद्रह और आठ को माइनस करने पे सात आ जाएगा। तो फाइव वाई स्क्वायर में माइनस करेंगे फिफ्टीन वाई, ऐड करेंगे इसमें एट वाई, माइनस कर देंगे ट्वेंटी फोर की टोटल वैल्यू जीरो। इनको आप कॉमन कर लेंगे तो फाइव वाई कॉमन आ जाएगा, वाई माइनस में थ्री होगा, प्लस में एट कॉमन करेंगे, इन दोनों में से एट कॉमन करा, ब्रैकेट में वाई माइनस थ्री है, टोटल वैल्यू जीरो है, y minus three y minus three है, वाई माइनस थ्री के साथ में फाइव वाई प्लस में एट है, टोटल वैल्यू जीरो है, यानी कि आप लिखेंगे y minus three equal to zero, so y का वैल्यू थ्री, वाई का वैल्यू थ्री और फाइव वाई प्लस में एट का टोटल वैल्यू जीरो, फाइव वाई का वैल्यू माइनस एट, यानी वाई का वैल्यू माइनस में एट बाई फाइव, जो कि गलत है। मेरे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, स्पीड नेगेटिव नहीं होती है, speed can not be negative. सोच के बताइए क्या स्पीड माइनस हो सकती है? Speed can not be negative, speed minus नहीं हो सकती है, स्पीड माइनस नहीं हो सकती है तो y का वैल्यू तीन है। ठीक है भाई, y का वैल्यू कितना है? Y का वैल्यू तीन है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको समझ आ गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर है। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है, जो मतलब क्वेश्चन नंबर नाइन ऐसा ही तो है, क्वेश्चन नंबर नाइन ऐसा ही तो है, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर नाइन ऐसा ही है। दस नहीं, ऐसा नहीं है, sorry sorry sorry, very very sorry, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है, सेवन क्वेश्चन के जैसा है, सेवन क्वेश्चन के जैसा है, है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको टोटल टाइम दिया हुआ है four hour thirty minute, distance same है भाई, इसके अंदर डिस्टेंस सेम है। यार क्यों लग रहा है कि मैंने ये क्वेश्चन अभी सोल्व किया है? बिल्कुल मेरे भाई, क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो क्वेश्चन नंबर सेवन का बिल्कुल हूबहू कॉपी है। अरे क्वेश्चन नंबर नाइन जो है भाई, क्वेश्चन नंबर नाइन जो है, हमने जो अभी आपको क्वेश्चन नंबर सेवन करवाया है वो दोनों सेम टू सेम है। तो question number nine, question number seven बिल्कुल सेम टू सेम है। हम इन दोनों क्वेश्चंस को स्किप करके आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन करेंगे। ठीक है भाई, कौन सा करेंगे? क्वेश्चन नंबर टेन करेंगे। ओके, अबे यार मेरे पे भरोसा नहीं है क्या तुम लोगों को? कमाल करते हो भाई यार, ऐसे कैसे पढ़ोगे यार? भरोसा नहीं है तो चैनल छोड़ के तुरंत की तुरंत चले जाओ यार। ये देखो क्वेश्चन नंबर सेवन आपको मैंने बिल्कुल सेम करवाया, पांच इसका आंसर आया था। यस और नो, हाँ या ना तो बोलो। अब करवाया था ना मेरे भाई आपको, तो बिल्कुल यही तो है ये वाला क्वेश्चन यार, कमाल करते हो भाई। तो मेरे भाई अगर आपको मेरे पे भरोसा नहीं है, तुरंत की तुरंत, तुरंत की तुरंत, तुरंत की तुरंत वीडियो को छोड़ के चले जाओ, क्योंकि जब तक आपको ट्रस्ट मेरे पे नहीं होगा ना, तब तक आपके नंबर नहीं आ पाएंगे, क्योंकि आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा मेरे भाई। आप मेरे से कुछ समझ नहीं पाएंगे अगर आपको हमारे ऊपर भरोसा नहीं है। भरोसा है तभी इस वीडियो को आगे देखो, वरना आपकी इच्छा। क्वेश्चन नंबर टेन करवाएंगे हम आपको। तो क्वेश्चन नंबर टेन कहता है a man can row three quarters of a kilometre. इसका मतलब क्या है? एक किलोमीटर में से तीन बाई चार ट्रेवल करा, एक किलोमीटर में से तीन बाई चार ट्रेवल करा, यानी कि मेरे भाई अगर यहां से ट्रेवल करते हुए यहां तक जाना था और अगर ये टोटल एक किलोमीटर है, अगर if this complete distance one kilometre, तो आपने पूरा डिस्टेंस ट्रेवल नहीं करा, आपने थ्री फोर्थ यहां तक का डिस्टेंस ट्रेवल करा, सिर्फ आपने ये वाला डिस्टेंस ट्रेवल करा, बाकी का डिस्टेंस ट्रेवल नहीं करा, तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं करा तो नहीं करा।
भाई डिस्टेंस अगर बाकी का ट्रैवल नहीं करा तो नहीं करा, हम क्या कर सकते हैं? क्वेश्चन ने कहा है थ्री बाय फोर ट्रैवल करा है तो बस थ्री बाय फोर ट्रैवल करा है, यानी कि आपने थ्री बाई फोर किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करा है, बाकी का नहीं करा, खेल खत्म हो गया। तो थ्री बाई फोर किलोमीटर का डिस्टेंस अप स्ट्रीम में ट्रैवल किया है eleven one by four minute में। ठीक है भाई, कितने में ट्रैवल किया है? Eleven one by four minutes के अंदर, eleven one by four minutes के अंदर। इसको थोड़ा सोल्व करना पड़ेगा। इलेवन को फोर से करेंगे तो फोर्टी फोर आएगा, फोर्टी फोर में प्लस वन कर देंगे, डिवाइड बाय फोर करेंगे, यानी कि बनेगा फोर्टी फाइव अपॉन में फोर मिनट्स। ठीक है भाई, कितना बनेगा? फोर्टी फाइव बाय फोर मिनट्स बनेगा। यार क्वेश्चन तो किलोमीटर पर आवर है, क्वेश्चन किलोमीटर पर आवर है और यहाँ पे मिनट है, तो हमें मिनट को किलोमीटर पर आवर में लेके जाना पड़ेगा। कैसे लेके जाएंगे भाई, कैसे लेके जाएंगे, कैसे लेके जाएंगे? इसको वन बाय सिक्सटी कर देंगे, वन बाय सिक्सटी करेंगे, फिफ्टीन इंटू में थ्री हो जाएगा, फिफ्टीन इंटू में फोर हो जाएगा, यानी कि थ्री अपॉन में सिक्सटीन आवर आएगा। ठीक है भाई, कितना आएगा? थ्री बाय सिक्सटीन आवर आएगा। तो क्वेश्चन कहता है अप स्ट्रीम में ये वाला डिस्टेंस अप स्ट्रीम ट्रैवल करने में इतना समय लगा है। ठीक है, इतना समय लगा है, यानी कि आप यहाँ पे नोट करेंगे अप स्ट्रीम यानी x माइनस वाई, तो x माइनस वाई का डिस्टेंस ट्रैवल करने में यानी कि थ्री बाई फोर किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करने में इतना समय लगा। स्पीड इक्वल टू में डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस लिख दिया, स्पीड लिख दिया, टाइम लिखना है। सो थ्री डिवाइड बाय सिक्सटीन, ठीक है भाई, थ्री डिवाइड बाय सिक्सटीन। आप इसको आगे सॉल्व करेंगे तो ऐसे बनेगा ये थ्री डिवाइड बाय फोर के मल्टीप्लाई में सिक्सटीन के डिनोमिनेटर में थ्री, तीन तीन कैंसिल हो गया, यहाँ पे वैल्यू चार आ गया। ठीक है भाई, चार और सोलह को कट करा तो वैल्यू कितना आ गया, चार आ गया। तो x माइनस वाई का आंसर जो है वो चार है, इक्वेशन नंबर वन है। ठीक है भाई, x माइनस चार का मतलब x माइनस वाई का आंसर कितना है, चार है। आगे कहते हैं down stream seven one by two minute में ट्रेवल हुआ, down stream seven one by two में ट्रेवल हुआ है, तो सेवन वन बाई टू का मीनिंग क्या है, पहले यहाँ पे नोट करो। Seven one by two, two seven जा fourteen plus one fifteen, fifteen by two minute लगे हैं। ठीक है, फिफ्टीन बाई टू मिनट लगे हैं। मिनट को चेंज कर देंगे, वन बाई सिक्सटी से मल्टीप्लाई करके आवर हो जाएगा। फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, तो वन के डिनोमिनेटर में एट आवर। ठीक है भाई, वन के डिनोमिनेटर में एट आवर। तो बढ़ने वाली speed, down stream speed x plus y distance travel करा है, थ्री बाई फोर किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करा है, कितना समय लगाया है, वन बाई एट आवर लगाया है। यानी कि आप इसको नोट करेंगे थ्री के डिनोमिनेटर में फोर के साथ में एट बाई वन, तो फोर इसको कट करके यहाँ पे टू करेगा, थ्री इंटू टू होगा टोटल सिक्स, यानी कि मेरे भाई x प्लस में y का टोटल वैल्यू सिक्स है। ठीक है भाई, x प्लस में y का टोटल वैल्यू सिक्स है और x माइनस वाई का वैल्यू फोर है।
x plus में सिक्स कितना है, सॉरी x plus Y कितना है, सिक्स है, x minus Y कितना है, फोर है। क्वेश्चन क्या कहता है, बट पढ़ो आगे पढ़ो जरा, क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्या क्वेश्चन कहता है? क्वेश्चन कहता है speed of man in still water, x का वैल्यू बताइए, वैल्यू ऑफ x बताना है। वैल्यू ऑफ x होता है एडिशन का हाफ, यानी कि सिक्स और फोर का हाफ, यानी कि सिक्स प्लस में फोर अपॉन टू करेंगे, यानी कि टोटल बनेगा ten by two, five kilometre per hour. तो एक्स की वैल्यू है मेरे भाई फाइव किलोमीटर पर आवर। दस क्वेश्चन सॉल्व हम कर चुके हैं, कहीं कोई दिक्कत है आपको बताइए मुझे, कहीं कोई डाउट आया किसी बच्चे को? नहीं आया ना? वेरी वेरी गुड, शाबाश। फटाफट तेजी में यहाँ तक नोट करेंगे फिर आगे बढ़ेंगे। भाई क्वेश्चन नंबर इलेवन तो हमें ऐसा लग रहा है जैसे ये हमसे मजाक कर रहा है। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपसे और मुझसे मजाक करने की कोशिश कर रहा है। क्वेश्चन नंबर डिमांड करता है टोटल टाइम का वैल्यू बताइए। मेरे दोस्तों टोटल टाइम का मतलब है डाउन स्ट्रीम का टाइम अप स्ट्रीम का टाइम ऐड कर दीजिए। डाउन स्ट्रीम का टाइम और अप स्ट्रीम के टाइम को ऐड कर दीजिए, तो पता कर लीजिए डाउन स्ट्रीम का टाइम कितना है। बिल्कुल देखते ही खत्म होने वाला क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आप लिखेंगे कि जो डाउन स्ट्रीम का टाइम है, जो डाउन स्ट्रीम का टाइम है ये होगा डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस, डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस अपॉन में डाउन स्ट्रीम की स्पीड, डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस अपॉन में डाउन स्ट्रीम की स्पीड। तो डाउन स्ट्रीम का डिस्टेंस कितना है? क्वेश्चन कहता है एक सौ पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल किया गया है। मेरे दोस्तों, प्यारे दोस्तों, एक सौ पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल किया गया है, तो डिस्टेंस का वैल्यू जो है एक सौ पाँच है। एक सौ पाँच डिस्टेंस किलोमीटर ट्रेवल किया गया है, डाउन स्ट्रीम में ट्रेवल करा है, x plus Y की स्पीड से ट्रेवल किया होगा। और अगर आपको अप स्ट्रीम की वैल्यू चाहिए तो एक सौ पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस आपने माइनस वाली स्पीड से ट्रेवल किया होगा। तो x और y का वैल्यू देख लीजिए, एडिंग करिए, सब्ट्रैक्टिंग करिए, डिवाइड करिए, आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन कहता है x की वैल्यू नाइन है, y की वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, x की वैल्यू नाइन है, y की वैल्यू वन पॉइंट फाइव है, यानी कि यहाँ पे बनेगा वन जीरो फाइव के डिनोमिनेटर में नाइन में एडिंग कर देंगे वन पॉइंट फाइव, और यहाँ पर वन जीरो फाइव के डिनोमिनेटर में नाइन में माइनस कर देंगे वन पॉइंट फाइव। ये आपके पास आएगा वन जीरो फाइव के डिनोमिनेटर में टेन पॉइंट में फाइव, और यहाँ पे आप लिखेंगे वन जीरो फाइव के डिनोमिनेटर में दोनों को माइनस करेंगे यानी कि सेवन पॉइंट फाइव। ठीक है भाई, दोनों वैल्यू कैंसिल होकर यहाँ पे टेन कर देगी, सेवन पॉइंट फाइव यहाँ पे जीरो करेगा, ठीक है भाई, वहां पे आके जीरो करेगा, seventy five one zero five zero cut करो मेरे दोस्तों, फटाफट तेजी में सेवेंटी फाइव के टेबल से आप वैल्यू को कट करके बताइए टोटल आंसर कितना आएगा। One zero five zero, one zero five zero को आप लोगों को डिवाइड करना है सेवेंटी फाइव पे, तो आप कहेंगे सर ये फोर्टीन आएगा। कितना आएगा? फोर्टीन आएगा। आपको बताना है टोटल टाइम। भाई हमें क्वेश्चन में बताना था टोटल टाइम क्या है, तो टोटल टाइम टेन आवर और फोर्टीन आवर का एडिशन है, सो टेन आवर और फोर्टीन आवर यानी कि ट्वेंटी फोर आवर, ठीक है भाई, कितना ट्वेंटी फोर आवर। उम्मीद करता हूं इलेवन क्वेश्चन आपको समझ आ गया है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करेंगे, ठीक है ना, आगे बढ़ेंगे फटाफट तेजी में, फटाफट तेजी में क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करेंगे। सो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है Mansi can row eight kilometre downstream and return one hour forty minute if the speed of stream. अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चन करे उनके अंदर स्पीड ऑफ स्टिल वाटर दिया होता था, स्पीड ऑफ स्ट्रीम बताना होता था। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के अंदर स्पीड ऑफ स्ट्रीम दिया हुआ है, स्पीड ऑफ स्टिल वाटर बताना है। एक्स की वैल्यू बतानी है, वाई की वैल्यू दी हुई है, Y value given, X value बताना है, लेकिन टोटल टाइम है वन आवर फोर्टी मिनट का। ये बड़ी समस्या है यार। टोटल टाइम, ठीक है ना, टोटल टाइम, टोटल टाइम कितना है? Total time one hour plus में वन आवर प्लस में फोर्टी मिनट्स का है, तो फोर्टी मिनट्स को डिवाइड कर देंगे सिक्सटी से, पर आवर में चला जाएगा, तो वन में एडिंग करेंगे ट्वेंटी टू जा ट्वेंटी थ्री जा, सो टू डिवाइड बाय थ्री, थ्री वन जा थ्री प्लस टू फाइव अपॉन में थ्री, ठीक है भाई, टोटल टाइम है five by three. Total time का मतलब क्या? इतने सारे क्वेश्चन कर लिए हमने यार, इतने सारे क्वेश्चन कर लिए। टोटल टाइम का मतलब है अप स्ट्रीम का टाइम, डाउन स्ट्रीम का टाइम, ठीक है। टाइम का मतलब क्या है? अप स्ट्रीम का टाइम, डाउन स्ट्रीम का टाइम, अप स्ट्रीम का टाइम, डाउन स्ट्रीम का टाइम। टाइम ऑफ डाउन स्ट्रीम में एडिंग करना है टाइम ऑफ अप स्ट्रीम। क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन कहता है मानसी ने, मानसी ने आठ किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करा है, आठ किलोमीटर डाउन स्ट्रीम में गई है, आठ किलोमीटर ही वापस आई है, आठ किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल हुआ है, आठ जाना आठ आना, आठ जाना आठ आना, तो डिस्टेंस का वैल्यू एट है, डिस्टेंस एट को डिवाइड करेंगे इंक्रीज वाली स्पीड से, ठीक है, एक्स प्लस वाई से, इंक्रीज वाली स्पीड से, तो एक्स प्लस वाई आएगा, एडिंग आएगा, यहाँ पे एट आएगा, डिवाइडिंग आएगा, एक्स माइनस वाई आ जाएगा, ठीक है ना। अप स्ट्रीम का टाइम अप स्ट्रीम की स्पीड से ट्रैवल होगा, डाउन स्ट्रीम का टाइम डाउन स्ट्रीम की स्पीड से ट्रैवल होगा। बस इसे सोल्व करना है, ठीक है ना, इसको आपको सोल्व करना है, मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, तो एट एक्स के माइनस में एट इंटू वाई हो जाएगा, एडिशन में eight into eight into x के प्लस में एट इंटू वाई हो जाएगा, डिनोमिनेटर में x plus y, x minus y, x की पावर टू माइनस वाई की पावर टू की टोटल वैल्यू फाइव अपॉन थ्री हो जाएगी, ठीक है भाई, कितनी हो जाएगी? फाइव बाई थ्री हो जाएगी। एट वाई और एट वाई कैंसिल करने पे आठ और आठ सोलह हो जाएंगे। मेरे दोस्तों आठ और आठ कितने होते हैं? एट प्लस एट सोलह, कितना होता है मेरे भाई? कितना होता है? सोलह होता है, सोलह होता है। तो यहाँ पे नोट कर दो, ठीक है, यहाँ पे नोट कर दो, ये बन गया सिक्सटीन इंटू एक्स, ये वाला थ्री मल्टीप्लाई होगा sixteen into three into sixteen x into three के डिनोमिनेटर में एक्स की वैल्यू वाई की वैल्यू में से आपको वाई का वैल्यू दिया हुआ टू है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम टू है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम टू वैल्यू है, टू किलोमीटर पर आवर है, y का वैल्यू टू है, यानी कि यहाँ पे आएगा फोर, तो ये बनेगा आपके पास x पावर टू माइनस में फोर इक्वल टू में फाइव। फटाफट तेजी में क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी एट इंटू एक्स की total value five into x power two minus में टू जीरो ट्वेंटी, ठीक है ना। आप लिखेंगे इसको फाइव इंटू एक्स स्क्वायर रहेगा, ठीक है ना भाई, फाइव के साथ में एक्स स्क्वायर रहेगा, फाइव एक्स स्क्वायर, ये इधर आके माइनस हो जाएगा, तो माइनस में फोर्टी एट एक्स आ गया, माइनस में टू जीरो ट्वेंटी है, इक्वल टू में जीरो है। फाइव और ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करेंगे तो हंड्रेड आएगा, फाइव और ट्वेंटी को मल्टीप्लाई करने पे हंड्रेड आएगा, इस वाली वैल्यू को इस वाली वैल्यू से मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड आएगा। आपको हंड्रेड के फैक्टर बनाने हैं, फिफ्टी और टू बन जाएंगे, फिफ्टी और टू को माइनस करेंगे फोर्टी एट आ जाएगा। तो आप लिख देंगे फाइव एक्स स्क्वायर माइनस में फिफ्टी एक्स है, इसके एडिशन में सिंपल टू एक्स है, माइनस में ट्वेंटी है, टोटल वैल्यू जीरो है, इनमें से कॉमन कर लेंगे पांच एक्स, पांच एक्स के साथ में एक्स माइनस दस आएगा, प्लस में दो कॉमन कर लेंगे, एक्स माइनस दस होगा, टोटल वैल्यू जीरो है। ये वाला एक ब्रैकेट आ गया, एक्स माइनस में दस के साथ में दूसरा ब्रैकेट पांच एक्स और दो आएगा, तो पांच एक्स एडिशन में दो का टोटल वैल्यू जीरो, एक बार लिखेंगे एक्स माइनस टेन की टोटल वैल्यू जीरो है, यानी कि एक्स का वैल्यू टेन है, इसके साथ में पांच इंटू एक्स प्लस में टू का टोटल वैल्यू जीरो है, यानी पांच एक्स का वैल्यू माइनस टू है और एक्स का वैल्यू माइनस में टू बाई फाइव है, नेगेटिव स्पीड नहीं होती है, तो एक्स का वैल्यू टेन आ गया मेरे भाई। एक्स का वैल्यू कितना आ गया, एक्स का वैल्यू टेन आ गया। उम्मीद करता हूं कहानी आपको समझ आ गई है। What is the value of x? X का वैल्यू है अपने पास ten kilometre per hour, ten kilometre per hour, ten kilometre per hour is the correct answer. Question number thirteen बोल रहा है speed of boat in still water. Sanchi अगर स्टिल वाटर में बोट को चलाएगी तो उसकी स्पीड पांच किलोमीटर पर आवर है, यानी कि आप नोट करेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन के अंदर आपको x का वैल्यू दिया हुआ है पांच है, ठीक है भाई, x का वैल्यू दिया हुआ है पांच है। क्वेश्चन कहता है if it take, अगर सांची को एक घंटा ज्यादा लग गया पांच पॉइंट दो पांच किलोमीटर अपस्ट्रीम ट्रेवल करने में, यानी कि आपको यहाँ पे डिस्टेंस दिया हुआ है, जो डिस्टेंस है पांच पॉइंट दो पांच किलोमीटर है, ठीक है। पांच पॉइंट दो पांच का जीरो जीरो काट के आप लिख सकते हैं पांच सौ पच्चीस के बटे में सौ, पांच सौ पच्चीस बटे सौ को पच्चीस पे काट दो तो पच्चीस दूनी और पच्चीस एकम इक्कीस बटे चार किलोमीटर, ठीक है। पच्चीस के टेबल पे काटा तो twenty one by four kilometre. X का वैल्यू दिया हुआ है, डिस्टेंस का वैल्यू दिया हुआ है। क्वेश्चन कहता है सांची को अपस्ट्रीम में एक घंटा ज्यादा लग गया। भाई सांची को अपस्ट्रीम में एक घंटा ज्यादा लग गया, यानी कि अपस्ट्रीम का टाइम जो है वो डाउन स्ट्रीम टाइम के एडिशन में वन है। अपस्ट्रीम का टाइम डाउन स्ट्रीम टाइम के मतलब डाउन स्ट्रीम टाइम से एक घंटा ज्यादा है।
मैं नहीं कह रहा, क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन को रीड करो आप। इफ सांची टेक, सांची को वन आवर ज्यादा लग गए हैं अप स्ट्रीम में then to return down stream, जाने में एक घंटा अधिक लग गया है, अप स्ट्रीम में एक घंटा अधिक लग गया है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं कि जो अप स्ट्रीम का वैल्यू है इसमें अगर अपन माइनस कर देंगे डाउन स्ट्रीम का वैल्यू, टोटल वैल्यू वन हो जाएगा। अरे यार इसको माइनस कर दिया ना यहाँ पे लाके, जो टीडी था यहाँ पे माइनस कर दिया, तो अप स्ट्रीम के टाइम में डाउन स्ट्रीम का टाइम माइनस करेंगे तो वन आ जाएगा। अब अप स्ट्रीम का टाइम क्या है भाई, इतने सारे क्वेश्चन कर दिए अभी तक आपकी दिक्कत सोल्व नहीं हुई। अप स्ट्रीम के टाइम के लिए डिस्टेंस को डिवाइड करना है अप स्ट्रीम की स्पीड से। किससे डिवाइड करना है? अप स्ट्रीम की स्पीड से। यानी कि जो ये वाला डिस्टेंस है, पहले यहाँ पे डी रहने दो, ठीक है, डी रहने दो। डिस्टेंस डी किलोमीटर को अगर हम डिवाइड करेंगे अप स्ट्रीम की स्पीड से, यानी कि x माइनस वाई से इसमें माइनस करेंगे d kilometre divide by down stream की स्पीड, यानी कि एड वाली स्पीड x प्लस वाई से कुल मिलाकर के वन है। डी को कॉमन कर लेते हैं, डी को कॉमन करने के बाद में वन अपॉन में x माइनस वाई में माइनस होगा, वन अपॉन में x प्लस वाई की टोटल वैल्यू वन है। डी का वैल्यू ट्वेंटी वन बाई फोर है, इसके साथ में इस वाली वैल्यू को यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई करेंगे, x प्लस में y आएगा। खबरदार खबरदार, यहाँ पे माइनस का साइन है, माइनस जब भी यहाँ पे मल्टीप्लाई होगा साइन चेंज कर देगा, x की वैल्यू माइनस हो जाएगी, y की वैल्यू प्लस हो जाएगी, और इसके डिनोमिनेटर में दोनों का multiply a minus b a plus b a minus b a plus b, a square minus में बी स्क्वायर की टोटल वैल्यू वन है। Are you getting this point? क्या आप सभी को बात समझ आ रही है? टोटल, टोटल टाइम नहीं दिया इसके अंदर, up stream time down stream time minus करेंगे वन है, बाकी तो कैलकुलेशन है यार, बाकी तो कैलकुलेशन है। इतनी भी बेइज्जती मत करो कि आप कह रहे हो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, कमाल कर रहे हो मेरे भाई। पंद्रह क्वेश्चन टोटल करने हैं, थर्टीन क्वेश्चन तक वीडियो देख चुके हो और बोल रहे हो समझ नहीं आ रहा। वेरी वेरी बैड, बहुत गलत बात है मेरे भाई ये, वेरी वेरी बैड। एक तो वीडियो को लाइक भी नहीं कर रहे, वीडियो को शेयर भी नहीं कर रहे, देख के चीजों को कर भी रहे हो, समझ भी रहे हो, फिर भी कह रहे हो समझ नहीं आ रहा। वेरी बैड मेरे भाई, वेरी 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 बैड, बहुत गंदी बात है। जिन बच्चों को समझ आ रहा है वो इस क्वेश्चन को आगे सोल्व करेंगे। वैल्यू एक्स को वैल्यू एक्स से कट कर देंगे भाई, वैल्यू एक्स को वैल्यू एक्स से कट कर देंगे। मेरे भाई आप समझे नहीं क्या, ये वाला वैल्यू जब यहाँ पे वन से मल्टीप्लाई होगा, ये माइनस कम वक्त बैठा हुआ है ना, माइनस साइन चेंज कर देगा मेरे भाई, माइनस वैल्यू साइन को पलट देगा, प्लस एक्स माइनस हो जाएगा, माइनस वाई प्लस वाई हो जाएगा। उसके हिसाब से मैंने काटा पिटी करी है। वाई में वाई प्लस करेंगे तो बनेगा टू वाई, ठीक है ना भाई, वाई और वाई प्लस करेंगे टू वाई आएगा, साथ में ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन के साथ में टू वाई आएगा, डिनोमिनेटर में एक्स का वैल्यू पांच है, यहाँ पे पांच को पुट करेंगे, चार आगे रहेगा, तो चार के साथ में पांच का स्क्वायर पच्चीस माइनस में वाई का स्क्वायर और इक्वल टू में वन है।
इनको मल्टीप्लाई नहीं, मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, कट कर देंगे। टू वन जा टू है, टू टू जा फोर है, ट्वेंटी वन सिंपल है, ट्वेंटी वन के डिनोमिनेटर में टू के साथ में ट्वेंटी फाइव माइनस में वाई स्क्वायर है और ये टोटल वैल्यू वन दी हुई है। सो ट्वेंटी वन इक्वल टू में टू इंटू में टू इंटू में ट्वेंटी फाइव माइनस में वाई स्क्वायर, ठीक है ना। यहाँ पे वाई भी है, ट्वेंटी वन वाई है ये, ट्वेंटी वन वाई, ठीक है ना। ट्वेंटी वन वाई के इक्वल टू में टू को ट्वेंटी फाइव से करेंगे फाइव जीरो फिफ्टी, टू को वाई स्क्वायर से करेंगे तो टू वाई स्क्वायर आएगा, इसको यहाँ पे लेके आएंगे। सो टू वाई स्क्वायर में minus, sorry two y square में प्लस है ट्वेंटी वन वाई, माइनस कर देंगे फिफ्टी इक्वल टू में जीरो। दोबारा से फैक्टर बनाने हैं मेरे भाई, दोबारा से फैक्टर बनाने हैं। फिफ्टी को टू से मल्टीप्लाई करने पे हंड्रेड आएगा, हंड्रेड को तोड़ के माइनस करने पे इक्कीस बनाना है, पच्चीस और चार बनेगा। कितना बनेगा? पच्चीस और चार बनेगा। यानी कि आप लिखेंगे दो वाई स्क्वायर के एडिशन में पच्चीस वाई है, पच्चीस में माइनस कर देंगे वाई, ठीक है, पच्चीस वाई में माइनस कर देंगे फोर इंटू वाई माइनस कर देंगे फिफ्टी, टोटल वैल्यू जीरो है। यहां से आपको वाई का वैल्यू पता करना है, ठीक है ना। यहां से आपको वाई का वैल्यू पता करना है, देखते ही खत्म होने वाला क्वेश्चन है ये। यहां से आप कॉमन कर लो वाई, ठीक है ना, यहां से वाई कॉमन कर लो, वाई के साथ में यहाँ पे बनेगा टू इंटू वाई के एडिशन में टोटल ट्वेंटी फाइव, ब्रैकेट क्लोज, इनमें से कॉमन कर लेंगे माइनस का टू, माइनस टू के साथ में यहाँ पे आएगा टू इंटू वाई, माइनस बाहर है, देखो माइनस बाहर है, साइन चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो गया यहाँ पच्चीस बनेगा, टोटल वैल्यू जीरो है, ये वाले दोनों एक ब्रैकेट रहेंगे, यानी कि टू इंटू वाई के एडिशन में पच्चीस है और इसके साथ में वाई माइनस में टू है, टोटल वैल्यू जीरो है। अगर आप एक बार यहाँ पे लिखोगे, इसके आगे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है, ये वाला तो यहाँ पे इसको आगे से एक्सटेंड कर दो, इस वाले को लिखेंगे तो टू इंटू वाई में एडिंग करेंगे ट्वेंटी फाइव को टोटल करेंगे जीरो, यानी कि टू इंटू वाई की टोटल वैल्यू ट्वेंटी फाइव है। सो वाई का answer minus twenty five upon में टू है, जो कि हो ही नहीं सकता यार, माइनस आंसर कैसे हो सकता है मेरे भैया, minus can not be the answer. अगली वाली वैल्यू को कंसीडर करेंगे, इस वाली वैल्यू को कंसीडर कर लेंगे, तो y माइनस टू का वैल्यू अगर जीरो है तो y का वैल्यू जो है वो टू है, ठीक है मेरे भाई। Y का वैल्यू कितना है, y का वैल्यू टू है। उम्मीद करता हूँ कहानी आपको समझ आ गई है। अगर समझ आ गया है तो एक बार इसको नोट कर लो, पूरा बोर्ड हमारा भर चुका है। फिर करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखिए भैया क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है a man can row a boat in still water six kilometre per hour, x का वैल्यू दिया हुआ यार, man can row a boat in six kilometre per hour in still water, यानी कि क्या है, एक्स का वैल्यू है, तो x का वैल्यू सिक्स किलोमीटर पर आवर दिया हुआ है। आप नोट करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के अंदर पता चल गया है x का वैल्यू सिक्स है, ठीक है ना, सिक्स किलोमीटर पर आवर है, x का वैल्यू सिक्स है। If water in a river flow at a rate two kilometre per hour, water यानी कि स्पीड ऑफ पानी, स्पीड ऑफ पानी यानी कि y, तो y का वैल्यू है two kilometre per hour. X भी दिया हुआ है, y भी दिया हुआ है, दोनों वैल्यू दे रखी है। क्वेश्चन कहता है it take three hour more, हो हो हो, पहले वाले क्वेश्चन में कहते थे एक घंटा अधिक लगा, इस वाले क्वेश्चन में बोल रहे हैं तीन घंटे अधिक लग गए हैं। थ्री आवर्स का टाइम आपको अधिक लग गया है अप स्ट्रीम में then to return down stream. तो डिस्टेंस डी बताइए। अरे यार बिल्कुल देखते ही उड़ने वाला क्वेश्चन है, बिल्कुल देखते ही। क्वेश्चन कहता है अप स्ट्रीम का टाइम जो है वो डाउन स्ट्रीम टाइम से तीन घंटे ज्यादा है। भाई अप स्ट्रीम टाइम जो है डाउन स्ट्रीम टाइम से तीन आवर ज्यादा है, थ्री आवर्स मोर है। क्वेश्चन को रीड करो यार, क्वेश्चन को रीड क्यों नहीं कर रहे हो आप? अप स्ट्रीम टाइम का समय डाउन स्ट्रीम टाइम से थ्री आवर मोर है, तो अप स्ट्रीम का टाइम डाउन स्ट्रीम टाइम से थ्री प्लस है। आगे आप इसको लिख सकते हैं कि अप स्ट्रीम टाइम में माइनस कर देंगे down stream time, total value तीन है। अप स्ट्रीम टाइम का मतलब है डिस्टेंस डी किलोमीटर को डिवाइड करेंगे अप स्ट्रीम स्पीड से। अप स्ट्रीम स्पीड होती है एक्स माइनस वाई, माइनस करेंगे डिस्टेंस डी किलोमीटर के डिनोमिनेटर में एक्स प्लस वाई, ठीक है ना। डाउन स्ट्रीम की स्पीड इक्वल टू में टोटल थ्री है। Distance D kilometre, distance D kilometre को डिनोमिनेटर में इन दोनों को माइनस कर देंगे, टोटल वैल्यू फोर बन जाएगी, माइनस डिस्टेंस डी अपॉन में दोनों को ऐड करेंगे, टोटल एट आएगा, इक्वल टू में थ्री है, फोर और एट का एलसीएम टोटल एट आएगा, ठीक है ना। यहाँ पे रहेगा two D minus D, two D minus D value three है, कि रोज मल्टीप्लाई कर दो भाई, इन दोनों को माइनस करेंगे तो डी आएगा, यहीं पे लिख देते हैं डिस्टेंस डी आएगा, आठ और तीन मल्टीप्लाई होकर चौबीस हो जाएगा, तो चौबीस किलोमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है भाई। चौबीस, twenty four kilometre per hour, sorry twenty four kilometre per hour नहीं है, चौबीस किलोमीटर इस क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आंसर है। मेरे दोस्तों क्या आपको फोर्टीन का फोर्टीन क्वेश्चन समझ आए? आसानी तरीके से मैंने आपको समझाने की कोशिश करी, बट मैंने आपको एक बात बोली, बेसिक कंसेप्ट देख लो मेरे भाई। बेसिक कंसेप्ट देखने के बाद अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो जानदार, शानदार और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ईमानदार तरीके से हर एक क्वेश्चन को बढ़िया तरीके से समझाने की कोशिश करी है मैंने आपको। उम्मीद करता हूँ कहानी आपको समझ आ रही है, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलना चाहूंगा अगर आप कैपेबल हैं तो हमारे पेड बैच में आ सकते हैं। शानदार, जानदार, हाई लेवल का कंटेंट आपको पढ़ाएंगे, सुनिश्चित करेंगे हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स आपके आए। सो क्या कहते हो, आगे बढ़ें, लास्ट क्वेश्चन करें? आइए फटाफट तेजी में मेरे भाई। लास्ट क्वेश्चन का एक क्वेश्चन है क्या, एवरेज स्पीड बेसिक कंसेप्ट की वीडियो मैंने आपको बताया था। एवरेज स्पीड क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन के अंदर एवरेज स्पीड बतानी है, तो जो एवरेज स्पीड होती है भाई, जो एवरेज स्पीड होती है वो down stream speed multiply by up stream speed के डिनोमिनेटर में एक्स की वैल्यू होती है। Down stream speed up stream speed upon में एक्स को सोल्व करेंगे तो ऑटोमेटिक हमारे पास एवरेज स्पीड आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। तो क्वेश्चन आपको कहता है मेरे भाई, क्वेश्चन आपको कहता है ए बोट, जो बोट है वो डाउन स्ट्रीम में तेरह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल हो रही है, ठीक है ना। डिस्टेंस आपको दिया हुआ है, क्वेश्चन ने आपको डिस्टेंस दिया हुआ है, तो डिस्टेंस कितना है? क्वेश्चन कहता है 12 किलोमीटर का डिस्टेंस है, ठीक है ना, 12 किलोमीटर का डिस्टेंस है और डाउन स्ट्रीम की स्पीड आपको दे रखी है, यानी x प्लस वाई दिया हुआ है, ठीक है ना, आपको डाउन स्ट्रीम का स्पीड दिया हुआ है, डाउन स्ट्रीम का स्पीड x प्लस वाई जो है कितना है? क्वेश्चन कहता है x प्लस वाई का वैल्यू 13 है, ठीक है भाई, x प्लस वाई का वैल्यू 13 है। और बात करें अप स्ट्रीम स्पीड की, up stream speed x minus y है, तो x माइनस वाई कितना है? क्वेश्चन कहता है 7 किलोमीटर पर आवर है, अप स्ट्रीम की स्पीड 7 किलोमीटर पर आवर है, डाउन स्ट्रीम की स्पीड 13 किलोमीटर पर आवर है। तो आपको बताना है एवरेज स्पीड क्या है। पहले तो यहाँ पे लिखो ये 7 है, ठीक है, यहाँ पे लिखो 7 है। आपको डाउन स्ट्रीम का स्पीड चाहिए, दिया हुआ है, डाउन स्ट्रीम का स्पीड है 13, 13 को मल्टीप्लाई करेंगे अप स्ट्रीम स्पीड से, अप स्ट्रीम का स्पीड 7 है, 13 इंटू 7 करेंगे, वैल्यू को डिवाइड करेंगे एक्स के आंसर से, एक्स की वैल्यू नहीं है अपने पास, एक्स की वैल्यू नहीं है, फालतू का डिस्टेंस गिवन है, डिस्टेंस की जरूरत नहीं है, हमें एक्स का वैल्यू चाहिए। तो एक्स का वैल्यू होता है इनके एडिशन का हाफ, यानी कि two zero twenty divide by two, यानी कि एक्स की वैल्यू 10, तो एक्स की वैल्यू 10 है, 13 को 7 से करेंगे 91 के डिनोमिनेटर में 10 है, यानी कि 9.1 किलोमीटर पर आवर जो एवरेज स्पीड है वो 9 किलोमीटर पर 9.1 किलोमीटर पर आवर है। मेरे दोस्तों सभी के सभी क्वेश्चन शानदार, जानदार, ईमानदार तरीके से आपको हमने करवा दिए हैं। उम्मीद करता हूं कहानी आपको समझ आई होगी। अब अगली क्लास में आपको हम एक्सरसाइज नंबर 2.3 करवाएंगे। और मेरे दोस्तों जाते जाते वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Very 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 important chapter था, आपके एग्जाम में इस चैप्टर से 1000% क्वेश्चन आना ही आना है, तो डेफिनेटली अपने दोस्तों के वीडियो को शेयर कर देना। आपसे मुलाकात करेंगे अगले वीडियो में।